स्वीट कीचन में आज आपके लिए लेक के आई हूँ बहुत ही चटपटी और मसालेदार दई मसाला भिंडी की रेसिपी बहुत ही आसान है बनाना और रोटी और राइस के लिए पॉफेक है तो चलिए वीडियो स्टाट करते आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक श गेस ओन करेगे उसके उपर कड़ाई रखेगे कड़ाई को प्री हीट होने देगे और उसके अंदर मैंने एक चमच ओयल डाला है दई वाली भिंडी बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम भिंडी लिये है उसको अच्छे से दो के सुखे कपड़े से पोच लिये और बीच में से क उसमें फ्राई कर लेगे गेस का फ्लेम मीडियम रखे और भिंडी को अच्छी तरह से फ्राई करते जाईए अभी गेस बन कर देगे और यह हमारी भिंडी फ्राई हो चुकी है अभी उसको एक प्लेट में निकाल देगे हमारी करड़ाई गरम हो चुकी है अभी उसमें मैं एक बड़ा चमच ऑईल डाल रही हूँ आदा चमच मैंने जीरा डाला है और आदा चमच राई डाल देगे अच्छी तरह से चटकने देगे थोड़ी सी हिंग डाल देगे और सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेगे मैंने दो बड़े ओन्यल लिये थे और उसको बारी कट कर लिया था वो भी डाल देगे गेस का फ्लीम मीडियम रखेगे और अच्छी तरह से मिक्स करते जाएगे दो हरी मिर्श डाल देगे बीच में से कट कर लेगे और थोड़े से करी लिश डाल देगे उसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेगे गेस का फ्लीम मीडियम ही रखेगे और मिक्स करते जाएगे एक चमच मेंने जिंजर गार्लिक का पेश लिया है वो भी डाल देगे एक चमच मेंने लाल मिर्च पाउडर लिया है वो भी डाल देगे आदा चमच मेंने हल्दी पाउडर लिया है एक चमच मेंने धन्या पाउडर लिया है और आदा चमश में ने जीरा पाउडर लिया है सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेगे और अच्छी तरह से फ्राइ करते जाएगे और हमने जो अभी भिंडी फ्राइ की है वो भी कड़ाई में डाल देगे और अच्छी तरह से मिक्स करते जाएगे गेस का फ्लेम लो कर दीजे और कड़ाई का धकन बन कर दीजे और पाँच मेंट तक अच्छी तरह से पकने देगे पाँच मेंट के बाद धकन खोलेगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेगे फिर से ठकन बन कर देगे और पाँच मेंट पकने देगे ठकन खोलेगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेगे अभी उपर से स्वाद अनुसा नमक डाल देगे और थोड़ी से मैंने कस्टूरी मेथी ली है वो भी डाल देगे और अच्छी तरह से मिक्स करते जाएगे गेस का फ्लेम लोही रखे और अच्छी तरह से मिक्स कर लीजे मैंने तीन बड़े चमश दई लिया है उसको भी डाल देगे और अच्छी तरह से मिक्स करते जाए लगादार दई को मिक्स करते जाए क्योंकि दई फटे ना गेस का फ्लेम लोही रखे और मिक्स करते जाए आधा चमश मैंने गरम मसाला लिया है वो भी डाल देगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेगे उपर से थोड़ा पानी डाल दीजे और अच्छी तरह से मिक्स करते जाए कड़ाई का ठकन बन कर देगे दो से चार मिनिट तक अच्छी तरह से पकने देगे कड़ाई का ठकन खोलेगे और आप देख सकते हैं हमारी दई मसाला भिंडी तयार हो चुकी है अभी गर्मा गरम सव करेगे आपको मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए और आपके फ्रेंड्स और फैमेली के साथ मेरा वीडियो शेर भी कर दीजे और मेरे वीडियो की नीचे लाइक का बटन है उसको क्लिक भी कर दीजे और अभी तक मेरे चैनल को सस्क्राइब ना किया हो तो उसको सस्क्राइब भी कर दीजे बाई गाईस नेक्ट वीडियो में मिलते हैं